मेरे प्यारे दोस्तों, आप स्क्रीन पे देख रहे हो जैसे मैं स्टोरी लगा रहा हूँ तो वो जो स्टोरी है वह स्टोरी लग ही नहीं रही facebook की। जब मैं सिर्फ फोटो लगाता हूँ तो वो लग जाती है, लेकिन जब जैसे मैं कोई ऐड सॉन्ग करता हूँ तो वो लगती ही नहीं, क्रिएटिंग ही बस लिखती है, रेड कलर की हो जाती है। आप स्क्रीन पे देख रहे हो कुछ इस टाइप की होती है। अगर आप भी इस प्रॉब्लम से परेशान है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं, बस वीडियो आपको जो है वीडियो को फुल वॉच करनी है, आप इस प्रॉब्लम को चुटकियों में सॉल्व कर लेंगे। तो क्या है प्रॉब्लम मैं तुरंत आपको बताता हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करता हूँ। गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके अपने छोटे भाई को जरूर सपोर्ट करें, क्योंकि मैं दोस्तों आपको जो है वह एक नॉलेजेबल वीडियो और अच्छी वीडियो देता हूँ, इसमें कोई फेक वाली नहीं है। तो चलिए हम फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्या करना है, सबसे पहले जो है अपना facebook एप्लीकेशन मैं देख रहा हूँ, यहाँ पे मेरा facebook एप्लीकेशन है। तो इसे क्या करना है, हल्के हाथों से जो है प्रेस करनी है। अब जैसे हल्के हाथों से प्रेस करते हो तो यहाँ से आपको दिख रहा है ऐप इंफॉर्मेशन दिख रहा है यहाँ। तो सिंपली ऐप इंफॉर्मेशन में जो है वो आपको क्लिक कर देनी है। यहाँ जैसे क्लिक करते हो आपका कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। अगर इस तरह से आपको नहीं करना आता तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आपको मैं दूसरा तरीका भी बताता हूँ यहाँ तक पहुंचने के लिए। तो सिंपली आपको क्या करना होगा, आपको सिंपली जो है वो अपना सेटिंग वाला जो ऑप्शन होता है, तो सिंपली सेटिंग वाला ऑप्शन में आपको आ जानी है। और यहाँ से सेटिंग वाला ऑप्शन में आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आनी है एंड यहाँ आपको दिख रहा होगा ऐप्स, और इसमें चली जाना है। इसमें आने के बाद आपको दिख रहा है इसमें मैनेज ऐप, मैनेज एप्लीकेशन वाला जो ये सेकंड वाला मेरा है, आप में इसमें ढूंढ लीजिएगा। दूस, अपने दूसरा मोबाइल में हो सकता है दूसरा तरीका दिया हुआ, तो यहाँ मैनेज ऐप में जाना है और इस पर सिलेक्ट कर लेनी है। और यहाँ इस पर क्लिक करने के बाद आपका जो facebook है उसे यहाँ सर्च कर लेनी है, यहाँ ढूंढ लेनी है facebook को। तो चलिए मैं ढूंढ लेता हूँ, facebook सर्च कर लेता हूँ एंड देख सकते हो ये मेरा facebook हो चुका है, मिल चुका है। एंड यहाँ से आप क्या करना है, आप facebook मिले मिल चुका है तो सिंपली facebook पे क्लिक करना है। और यहाँ क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ दिख रहा होगा डाटा यूजेज का ऑप्शन दिख रहा है, डाटा यूजेज। तो क्या करना है, डाटा यूजेज पे जो है आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको नीचे दिख रहा होगा मोबाइल डाटा और वाईफाई डाटा, ये मेरा दोनों जो है वह ऑफ है। तो सबसे पहले जगह अगर आपका ऑफ होगा तो इसे ऑन कर लेनी है, अगर आपका ऑन है तो इसे छेड़छाड़ नहीं करनी है। एंड यहाँ होने के बाद आपको फिर से बैक आ जानी है और बैक आने के बाद आपको नीचे दिख रहा होगा क्लियर डेटा, ये दिख रहा है। तो गाइस क्या करना है, इसको सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको दो ऑप्शन होके आ जाएगा। पहला जिसमें है क्लियर ऑल डाटा और दूसरा है क्लियर कैश। तो आपको क्या करना है, क्लियर ऑल डाटा पे आपको क्लिक नहीं करनी है। अगर ऑल डाटा पे आप क्लिक करते हो तो फिर से आपको लॉगिन करनी होगी पासवर्ड डाल के।
तो सिंपली क्लियर कैच जो दिख रहा है सिंपली उस पर क्लिक करोगे और ओके का फिर से ओके का ऑप्शन आ रहा है तो इसे ओके कर देनी है। एंड इतना कुछ होने के बाद आपको क्या करना है, पूरा जो है वह स्क्रीन पर जितने भी एप्लीकेशन चल रहे हैं इसे रिफ्रेश कर लेनी है, इसे सभी को हटा लेनी है। देख सकते हो कुछ इस तरह से। एंड हटाने के बाद अब मैं आपको facebook ओपन करके दिखा देता हूँ। तो मेरी जैसे देख सकते हो ये facebook ओपन हो चुकी है। एंड then अब यहाँ से मैं देख सकता हूँ ये जो मेरी स्टोरी लग रही थी पहले ये लगी कि नहीं लगी, तो देख सकते हो ये नहीं लगी है। तो यहाँ आपको नीचे ही दिख रहा है बगल में ट्राई, फिर से अगेन ट्राई का ऑप्शन, यहाँ ट्राई देख रहे हो, अगेन ट्राई, तो सिंपली इस पर क्लिक कर देते हैं और आपको थोड़ी देर वेट करनी है। आपको हम प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हो आपके साथ ही है। एंड देख सकते हो ये मेरी जो है वह स्टोरी लग चुकी है। अब मैं आपको जो है इसे प्ले करके भी दिखा देता हूँ। ये जो सॉन्ग वाली है यही मेरी स्टोरी है, ये देखिए मैं आपको प्ले कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो ये मेरी जो है वह स्टोरी लग चुकी है। और आपका भी इस तरह से प्रॉब्लम जो है वह मैं कहता हूँ, अगर आप जैसे ही मैं जैसे मैं बताया वैसा अगर आप करते हो तो ये प्रॉब्लम जो है चुटकियों में आप सॉल्व कर लोगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी। ये वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर इस वीडियो से कोई भी रिलेटेड क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये एक कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपका जो प्रॉब्लम है वह सॉल्व हुई कि नहीं हुई। तो और भाइयों और एक बात और मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि अगर आपका ये वीडियो हेल्पफुल हुई, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई, तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने छोटे भाई को जरूर सपोर्ट कीजिएगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।